गृह निर्माण के समय वास्तु पूजा किस दिशा में होनी चाहिए, मैं आज आपके साथ इस विषय पर बात शेयर करूंगा। आपको जानकारी होनी चाहिए कि हमारी जो प्रमुख दिशा चार उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम है, उनके अलावा इन चारों दिशाओं से मिलकर चार दिशाएं और कोणों में बनती है। उत्तर पूर्व की दिशा ईशान, दक्षिण पूर्व की दिशा आग्नेय, दक्षिण पश्चिम की दिशा नैऋत्य और उत्तर पश्चिम की दिशा वायव्य दिशा कहलाती है। मकान के निर्माण के समय वास्तु पूजा इसलिए करवाई जानी जरूरी होती है कि हर व्यक्ति चाहता है कि जो मकान वह बनवा रहा है, जो घर वो बनवा रहा है, वह उस घर में अपने परिवार सहित सुखी रहे। सुखी रहने के लिए ही वास्तु पूजा की अनिवार्यता किस दिशा में होनी चाहिए, इसकी जानकारी मैं आपको दूं। आपसे एक बात कहना चाहूँगा, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट दे। किसी भी प्रकार की आपको सलाह की आवश्यकता हो तो मेरे फ़ोन पर आप बात कर सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। मैं अपने मुख्य बिंदु पर आता हूं कि वास्तु पूजा यह राशि अनुसार किस दिशा में होनी चाहिए, इसकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। यहां सवाल है कि राशि तो बारह होती है, मेष, वृष, मिथुन आदि आदि मीन तक। अब ये राशि क्या जातक की राशि को हम ध्यान में रखेंगे या और कोई राशि को? तो मैं आपको यहां स्पष्ट करना चाहूंगा कि गृह स्वामी जो घर बनवाने जा रहा है उसकी राशि से इसका कोई संबंध नहीं है, बल्कि भगवान सूर्य, सूर्य नारायण भगवान किस राशि में भ्रमण कर रहे हैं, संबंध उस राशि से है। हम जानते हैं कि लगभग तीस दिन एक राशि में सूर्य नारायण भगवान भ्रमण करते हैं। तो यहाँ मैं सबसे पहले शुरुआत करता हूँ कि जब सूर्य नारायण भगवान सिंह, कन्या और तुला राशि में भ्रमण कर रहे हो, यानी कि निवास कर रहे हो, उस समय वास्तु पूजा नैऋत्य कोण में की जाती है। जब सूर्य नारायण भगवान वृश्चिक, धनु और मकर राशि में भ्रमण कर रहे होते हैं, यानी कि उनका निवास इन तीन राशियों में होता है, तो वास्तु पूजा वायव्य कोण में की जाती है। जब कुंभ, मीन और मेष राशि में भ्रमण होता है सूर्य नारायण भगवान का, उनका निवास होता है, तब उस स्थिति में ईशान कोण में वास्तु पूजा की जाती है और वृषभ, मिथुन व कर्क राशि में सूर्य नारायण भगवान का वास होने पर वास्तु पूजा आग्नेय कोण में की जाती है। तो इस तरह से बारह राशियों में भगवान सूर्य का निवास जैसे जैसे होता है वैसे वैसे उसे ध्यान में रखते हुए ही वास्तु पूजा का विधान वास्तुशास्त्र में बताया गया है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई होगी। यदि भवन निर्माण कराने जा रहे हैं या निर्माण कार्य लगभग पूरा होने वाला है तो समाप्ति के समय भी वास्तु पूजा होती है। आप अपने विद्वान ब्राह्मण से, पंडित जी से पूछकर दिशानुसार वास्तु पूजा और राशि अनुसार वास्तु पूजा अवश्य करवाए। आप सुखी रहे, संपन्न रहे, स्वस्थ रहे, इसी कामना के साथ जय श्री कृष्ण।